ये बंदा कौन है जिसे लोग इतनी बेदर्दी से मार रहे हैं और वीडियो भी बना रहे हैं वैरर भी कर रहे हैं सोचल मीडिया पर बीडाल रहे हैं आप इस बंदे को जानते हैं क्या ये जो प्रेस कानफरेंसेज करवाये जा रहे हैं ये पाकिस्तान की तारीख में पहली जगावत जगावत आब आये मैं सामनी दिया के सामनी उन्ता चैलिंज दबूर करता हूं मैं सबूर ना दे सकूँ जी भाई ये आबिद बोकसर है डबंग इंस्पेक्टर जिसने कई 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 पूलीस मुकाबले किये और फिर नौकरी खतम होने के बाद फिर इसने प्रैस कों की तरफ से उस वक्त उनकी प्राइटीज कुछ और थे उस वक्त वो शौबाश श्रीफ नौज श्रीफ और इनको नीचा दिखाना चाते थे इनकी खिलाफ पर इस कांफरेंसेज हो रहे थे तो इसने भी अपना हिस्सा डाला उसमें तो फिर वक्त बदलते देर नहीं ल ये रिसेंटली एक वीडियो वैरल है आप देख कुछ नमालूम अफराद बिचारे को मार रहे हैं ये शौबाश श्रीफ के खिलाब वादा माफ कवा था ये तो उनका मोरा था ये तो उनके हग में प्रेस कांफरेंसेज करता था लेकन वज़ा है उन पर से चेन तबदील ह लोगों के प्रियर्टीज तबदील हुए ऐसे मोरे दो मिनिंट लगते हैं कि इनके साथ क्या होता है पता भी नहीं चलता तो इस वक्त जो लोग हैं वो चाहे पुलीस हो या कोई और महतमा हो अपने लोगों पर तशद्द कर रहे हैं अपने लोगों को मार रहे हैं चादर शरीफ को पता चला ना इमरान रियाज को पता चला ना आबिद बॉकसर को पता चला ये तो मोहरे थे आज अगर आप मोहरा हो तो कल आप अर्श शरीफ बन सकते हो आप आबिद बॉकसर बन सकते हो आप इमरान रियाज बन सकते हो खुदारा कुछ इबरत हासल करो कुछ पाकिस्तानी लोग तो वैसे भी गजनी मिज़ाज है ना, इनकी मेमरी तो बहुत शार्ट है, ये माजी को देखते नहीं है, आप लोगों के सामने हैं जो जो मुहरे थे उनका फिर क्या हुआ, खुदारा कौम मुलक की खिदमत करें, आप लोगों को चांस दिया है, लोगों क जो घड़ी जिस तरह से चलो रही है ना, ये फिर सोई घूमते हुए कब आप तक पहुंच जाए, आप लोगों को पता भी नहीं चलेगा, इस वक्त मुझे ज्यादा देजिएगा, थैंकियो अल्लाव